ओके तो सिवेटी पेजी वाले स्टुडेंट के लिए एक और गुड़ीज निकल करके सामने आ रहे हैं तो जैसा कि दोस्तों आप लोग के लिए सी यूजे यानि के सेंटाल निवर्सिटी अप जारखण अपना खुद का रेजिस्टेशन पोर्टल करनिंग की स्टार्ट कर दिया है अब यहांँप जाकर के आप लोग रेइस्टेशन कर पाऊगे तो बिसिकलिस यहां पर सभी लोग रेइस्टेशन कर पाएंगे जितने लोग इस बार सी युञीट का एक्जाम दिया थे सभी लोग इस ट्रीक कर पाएंगे यह जैरूरी नहीं है कि अगर आप आपका मार्स लग 20 इस नमबर भी आया हुआ हैban अप लोग यहाँ पर कर देना आपकी यहां पर बतता हूं और दोस्तों अगर आप लोग खुद से इस नोटिस को पढ़ना चाहते हो तो इस पीडियाप का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाल दिया हूं आप खुद से भी पढ़ सकते हो लेकिं दोस्तों कि मैं कुछ हाइलाइट्स प्रेंट्स को पढ़ दोस्तों अगर आप लोग पी डावलूडवी यानि कि फिजिकल हेंडिकैप हो तो आपकी जो रिजिश्टेसन की चार्ज होने वाली है वह दो सो रुपए होने वाली है तो यहां पी लोग इन लोग दो सो रुपए को भी बहुत अच्छे से मेंशन कर दिया है आप लोग जो फी पेमेंट करोगे वा नन रिफेंड डेवल फी होगा मतलब कि आप लोग एक बार रिजिश्टेसन कर दिये तापकि जो फी हवा आपस नहीं की जाएगी तो यहां पी लोगों ने सभी चीज को डिटेल में मंसन किया है बाके दोस्तों आप लोग की कोई भी अगर इस पीडियो को भी खोल दिया है अगर आप लोग इसको खुद से भी पढ़ना चाहते हो तो तो इसका भी लिक में नीचे डिस्किप्सन बॉक्स में डाल दूँगा आप लोग इसको खुद से भी पढ़ सकते हो और उसके बाद आप लोगे का 10 खा मार्सित होना चाहिए, 12 का मार्सित होना चाहिए, आप लोग ने कहां से scorecard भी रखे लेना जो आप लगए scorecard है वो भी लगेगा यानि कि ये तीन चीज आप लोग तो अपने पास रखे ही रहेना कि कि दोस्ति इसमें से बहुत सारे लोग अपना application को नहीं रखते हैं और यहां पर admit card को भी नहीं रखते हैं वह लोग डाउनोड करके रखे रहेना नहीं तो सरभर इसके इनका अगर बीजी हो गया स्वेटी पीजी वाला तो भाई इसके बाद आप लोग दोस्त के साथ हुआ था तो भाई मतलब उसका साल बरबाद हो गया थ करते हो तो अपना card certificate को जरूर mention करना तो यहां पर लोगोंने card certificate के लिए बहुत अच्छे से बता दिया है और दोस्तों उसके बाद आप लोग का जो भी details है यहां पर लोगोंने सभी चीज को detail में मेंसन कर दिया है अगर आप लोग फिजिकली हैंडिकेप हो तो उसका भी आ कास्मीर से पढ़ना हैगा वो भी जारकन में तो यह आपके लिए हैं नहीं अगर आप लोग होगे तो इसको आराम से इक पर पढ़ने ना कोई issue की बात नहीं है आप लोगों के फदर मदर अगर defense में है तो आप लोगों को कुछ sit यहां पे रिजाब्ड मिल जागा तो यहा आपको sports में मतलब आप लोग को कुछ sit मिल जागा और यहां पे आप लोग अराम से अडविशन ले पाऊगे इस पोट सीट वालों के यह होता है कि अगर आपको स्यूटिपीजी में अगर low marks भी आया है तो आप अपने sports category पे आराम से घूँ सकते हो इस पोटा में आप कर रहा है तो आप लोग इस इंवर्सेटी के लिए एक बार जरूर आजिस्टेशन करना आप लोग का इंटेग्रेटेड कोर्स बहुत जादा है तो अगर आप लोग इंटेग्रेटेड कोर्स करना चाहते हो तिहां आपके लिए best option होने वाला है बाकि आपना खुद से subscription box में ढाल दूंगा आप लोग इस इंवर्सेटी को अराम से चेक करना बाकि दूस्ति इंवर्सेटी बहुत जादे पुराना नहीं है 2006 के आसपास में बना है तो भाई यह एक नया इंवर्सेटी है फ्रेशर्स इनवर्सेटी है तो इसका लुमिनाई भी ठीक ठाक नहीं त गर दोस्तों मैं आप लोगों से रिक वेस्ट करूँगा, अगर आप लोग भायके चैनल पहने हो तो प्ली्ज भायके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना कि कि अब आप लोगे नहीं करोगे तो मैं तो वीडियो बनाऊऊंगा लेकिन वीडियो आप तक नहीं पहुंच पाएगे इसलिए आप लोग कोशिस करना कि जल्दी से सब्सक्राइब कर लो बहुत बहुत धन्यवाद